थार में कडाके की ठंड और मौसम में परिवर्तन का दोर जारी है सौमवार को मौसम ने एक बार फिर करवट ली और सुबह से आसमान बादलों की आगोश में समाये रहा बादलों की लुकाचिपी और हलकी बुनाबांदी के बार ठंड का असर बढ़ गया थार में सर्दी बढ़ने के साथ ही शेहर वासी गर्म कप्रों में लिप्टे नजर आए कडाके की ठंड का दोर गुज़रने के बाद तेजी से सामाने होरे मौसम ने सौमवार को सुबह करवट बदलते हुए अपने तेवर्त फिर से तिक के कर लिये सौबर से आसमान पर बादल चाही रहने से धूप देर से निकली इसके साथ ही उतर पच्ची में पच्चुआ हवाओं के जोंकों ने जन सामाने को फिर से सर्दी का एहसास कराना सुरू कर दिया थंडी हवा चलने के साथ बूंदा बांदी से थर्वा मीटर का पारा करीब दो डिग्री लुटक गया सर्दी से बचने के लिए लोगों ने खुद को गरम कपड़ों से ढख लिया इसके साथ ही सर्दी से बचने के कई और जुगत किये बीतिस दिन सुबह हलके बादल चाही लेकिन बीच में कुछ देर को धूब निकलने से मौसम सावाने बना रहा रोशी के अनुरू बाजारों में भी चहल पल बर करार रही सुबहर को मौसम के करवड बदलते एक बार फिर मौसमी बीमारियों के फैलने की आसन का भी काफी बढ़ गई ऐसे में जिलापरसाशन भी हरकत में आ गया है मौसमी बीमारियों से निपटने के तमाम तरीके के प्रयास चिकसा बगदारा किये जा रहे हैं